अगर मैं को स्मार्टफोन ने हमारी लाइफ बेहतर करने की जगह बर्बाद कर दी तो गलत नहीं होगा। दोस्तों, स्मार्टफोन बनाया क्यों गया तो इसका जवाब है हमारी यानी हम ह्यूमन बींग्स की हेल्प करने के लिए, जिससे हमारा काम जल्दी हो जाए और हम एक दूसरे से कनेक्ट रहे। 2013 में diagnostical and statistical manual of mental disorder DSM five ने पहली बार बिहेवियरल एडिक्शन को डायग्नोसेबल प्रॉब्लम कहा, क्योंकि सोशल मीडिया एडिक्शन आज की दुनिया की सच्चाई है। आपको पता है एवरेज इंडियन चार घंटे से भी ज्यादा समय अपना मोबाइल यूज करते हुए बिता देता है और उसमें भी दो घंटे से भी ज्यादा समय वो सोशल मीडिया ऐप पर बिता देता है और लिटरली ये बहुत ज्यादा है। अमेरिकन कॉमेडियन बिल मेयर कहते checking your phone like is new smoking. बार बार अपना फोन चेक करना, इंस्टाग्राम पे पोस्ट की हुई इमेज या रील्स को कितने लाइक आए ये चेक करना एक तरह की स्मोकिंग ही तो है। अभी हम अटेंशन इकोनॉमी में जी रहे, जो कंपनी जितना ज्यादा अटेंशन ग्रैब करेगी उतने ज्यादा पैसा कमाएगी। फेसबुक ने एक बार नोटिफिकेशन आइकॉन इंट्रोड्यूस किया और उसे अपने थीम से मैच करने के लिए ब्लू रखा और उन्होंने देखा कि नोटिफिकेशन आइकॉन का यूज ना के बराबर हो रहा है, इसीलिए उन्होंने कलर साइकोलॉजी को समझ के उसमें सिर्फ रेड कलर ऐड किया और इतने से चेंजेस की वजह से उनके नोटिफिकेशन आइकॉन का यूज कई गुना बढ़ गया। इसीलिए हॉलर एंड टैंग ने बढ़ते हुए स्मार्टफोन एडिक्शन को समझते हुए और इसे कम करने के लिए लाइट फोन लॉन्च किया, मतलब एक सफेद सा फोन और जिसपे सिर्फ हम जरूरी काम कर सकते हैं और वो है किसी को कॉल करके बात करना, मतलब no colour psychology, no more addiction. Haller and Tang अपने प्रेजेंटेशन में कहते हैं कि your time is equal to their money, मतलब जितना आप अपना टाइम मोबाइल पर दोगे उतने ही ज्यादा वो पैसे कमाएंगे और वो से मतलब ये सोशल मीडिया जाइंट कंपनियां। इसी को अटेंशन इकोनॉमी कहते हैं। हम घंटों यूं ही मोबाइल फोन पर बिता देते हैं एक डिजिटल ज़ोंबी की तरह। इसीलिए ऑथर कैल न्यूपोर्ट द्वारा लिखी बुक डिजिटल MINIMALISM से मैं ऐसे पॉइंट बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने डीपेस्ट कोर वैल्यू को समझ के सिर्फ उस पर फोकस कर पाओगे और वो भी बिना डिस्ट्रैक्ट हुए। इस वीडियो में हम देखेंगे कि मैक्सिमलिस्ट से मिनिमलिस्ट कैसे बनना है। मैक्सिमलिस्ट वो लोग होते हैं जो हर जगह रहना चाहते हैं, वो हमेशा सोचते हैं कि उनसे कोई इंटरेस्टिंग चीज या इन्फॉर्मेशन मिस ना हो जाए। और वही MINIMALISM एक फिलोसॉफी है जो आपको कहती है कि आपको सब चीज करने की जरूरत नहीं है, आपको बाकी सभी डिस्ट्रैक्शन को हटा के सिर्फ उन्हीं चीजों पर फोकस करना है जो सच में आपके लिए वैल्यूबल हो। इसीलिए डिजिटल MINIMALISM आपको मैक्सिमलिस्ट से मिनिमलिस्ट बनने में हेल्प करेगी, जिसकी मदद से आप टेक्नोलॉजी का यूज अपने फायदे के लिए कर पाओगे। इस डिस्ट्रैक्शन से भरी दुनिया में अपने गोल पे फोकस रह पाओगे, क्योंकि ये आपको डिसाइड करना है कि आपको टेक्नोलॉजी का गुलाम बनना है या टेक्नोलॉजी को अपना गुलाम बनाना है। तो चलिए समझते हैं डिजिटल मिनिमलिस्ट कैसे बनना है। Point number one, digital declutter. Digital decluttering का प्रोसेस आपके MINIMALISM बनने की जर्नी को किक स्टार्ट देता है। आपके मोबाइल में ऐसे कई ऐप है जो आप बोर होते हो तब यूज करते हो, और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इन बड़ी बड़ी कंपनियों ने इसे बनाया इतना एडिक्टिव है, वो चाहते हैं कि आप बोर हो और इस सोशल मीडिया ऐप यूज करने लग जाओ, जिससे आपको डोपामिन रश मिले और आप घंटों वो ऐप यूज करते हुए बिता दो। इसीलिए ऑथर कैल न्यूपोर्ट हमें डिजिटल डिक्लटर का प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। इसमें स्टेप नंबर वन आता है, अगले तीस दिनों के लिए जो सोशल मीडिया ऐप है या गेम है उससे आपको ब्रेक लेना है, जो आपके लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, जिसके बिना आपका काम चल सकता है। बेवजह के ऐप जो आपका टाइम बर्बाद कर रहे हो उसे अगले तीस दिनों के लिए अपने मोबाइल से डिलीट कर देना है।
इसके बाद आपको सेकंड स्टेप पे आना है। इन 30 दिनों में ज़ाहिर है आपको अर्जेस हो गए इन सोशल मीडिया ऐप यूज़ करने की, लेकिन आपको अपना फोकस इन अर्जेस से हटा के न्यू एक्टिविटी पे ले जाना है, जैसे कि पेंटिंग करना, स्विमिंग सीखना, कम्युनिकेशन स्किल सीखना, कुछ भी ऐसा जो आपके लिए मीनिंगफुल हो और सेटिस्फाइंग हो, जो आपके कोर वैल्यू को अलाइन हो। इसके बाद आपको थर्ड स्टेप पे आना है। इन तीस दिनों के ब्रेक के बाद आप इन टेक्नोलॉजी को अपनी लाइफ में फिर से इंट्रोड्यूस करें, लेकिन आपको इन ऐप्स को इस बार हैबिट नहीं बनने देना है। इसके लिए अपने आप से आपको दो सवाल पूछने हैं। Does this technology directly support something that I deeply value? अगर इसका जवाब यस मिलता है तो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पर आना है। Is this technology the best way to support this value? Example के लिए मान लेते आपका कोई दोस्त दूसरे कंट्री में जाकर रहने लगा है, उससे कनेक्ट होने के लिए, उसे मैसेजेस करने के लिए आप फेसबुक के जरिए उससे कनेक्ट हो जाते हो, मतलब ये आपके डीप वैल्यू को सपोर्ट कर रहा है। अब आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछना है, क्या मैं फेसबुक का एकदम अच्छे से यूज कर रहा हूँ? क्या फेसबुक एक मात्र जरिया है उससे कनेक्ट होने का? क्या मैं डायरेक्टली फोन कॉल करके बात नहीं कर सकता? इससे आपको बेटर डिसीजन लेने में हेल्प होगी। पॉइंट नंबर टू है प्रैक्टिसेस टू अडॉप्ट। अगर हम हमारी लाइफ चेंज करने के लिए एकदम सीरियस है और डिजिटल MINIMALISM फिलोसॉफी को अपने लाइफ में लाना चाहते हो, मैं तीन ऐसे प्रैक्टिसेस बताऊंगा जिसे अडॉप्ट करके आप ऐसा माइंडसेट डेवलप कर लोगे कि आप फोन के बिना भी रह सकते हो। Practice number one, leave your phone at home. आपने कई बार ये चीज एक्सपीरियंस की होगी, जब आप घर से निकल कर बाहर जाते हो और थोड़ी दूर जाने के बाद आपको याद आता है कि आप अपना फोन घर पर ही भूल गए हो, तो भागते हुए घर जाते हो और मोबाइल ढूंढने लग जाते हो, जैसे कि बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। लेकिन आपको डिजिटल MINIMALISM को अपने लाइफ में लाना है तो ऑथर कहते हैं आप अपने फोन को घर पर छोड़कर यूं ही बाहर निकल जाओ। इस प्रैक्टिस से आपको ऐसा माइंडसेट डेवलप करना है कि आप फोन के बिना भी रह सकते हो। Practice number two, take a long walk. Famous philosopher Friedrich Nietzsche कहते हैं all great thoughts are produce while walking. Friedrich Nietzsche भी अकेले आठ घंटे तक लगातार वॉक कर सकते थे, जिससे उन्हें सॉलिट्यूड मिलता था, जिससे उन्हें अपने काम में बहुत मदद मिलती थी और वो इफेक्टिव बन जाते थे। ऑथर कैल न्यूपोर्ट भी अकेले लॉन्ग वॉक पे जाते हैं, जिससे उन्हें पीसफुल और कॉन्फिडेंट फील करता है। इसलिए आपको भी अकेले डेली लॉन्ग वॉक पे जाना चाहिए, वो भी अकेले, मतलब आपको फोन को भी अपने साथ नहीं ले जाना है और ये आपके मेंटल एंड फिजिकल दोनों के लिए अच्छा है। थर्ड प्रैक्टिस है राइट लेटर टू योरसेल्फ। जब हम सोशल इंटरेक्शन करते और राइटिंग करते तब हमारे ब्रेन के सेम पार्ट ट्रिगर होते हैं और ऑथर कहते हैं अपने थॉट्स को कैप्चर करने का बेस्ट वे है राइटिंग। अपने थॉट्स को लिखो, न्यू आइडिया के बारे में लिखो, अपने गोल्स के बारे में लिखो। मैं तो कहता हूँ जो भी थॉट्स आ रहे हैं उसे लिखो। जब सारे थॉट्स आना बंद हो जाएंगे फिर उस सारे थॉट्स को पेपर पे ऑब्जर्व करो। ये बहुत ही पावरफुल तरीका है। ऑथर कहते हैं जब अपने थॉट्स को पेपर पे लिखते हो वो ज्यादा बिलीवेबल लगते हैं और कुछ मैजिकल होता है। इस बात को मैं भी बहुत मानता हूँ। Point number three, think in value. Author कहते हैं एक मिनिमलिस्ट लाइफ जीने के लिए आपको थिंक इन वैल्यू रूल को फॉलो करना चाहिए। इसका मतलब ये है कि आपके पास जो भी चीज़ है उनमें से कौन सी चीज़ आपको सबसे ज़्यादा वैल्यू दे रही है और कौन सी चीज़ आपका टाइम वेस्ट कर रही है। मान लीजिए आपके मोबाइल में एक गेम का ऐप है, एक सोशल मीडिया ऐप है और एक नोट टेकिंग ऐप है। इनमें से कौन सा ऐप आपके लाइफ में सबसे ज़्यादा वैल्यू ऐड कर रहा है? जाहिर है नोट टेकिंग ऐप, क्योंकि इसकी मदद से आप टू do list लिख सकते हैं, गोल सेट कर सकते हो, आपके प्लान्स बना सकते हो और अपने आप को ऑर्गेनाइज रख सकते हो। मतलब नोट टेकिंग ऐप आपके लिए सबसे ज्यादा वैल्यू ऐड कर रहा है। इसी प्रकार से आप जो भी डिजिटल प्रोडक्ट यूज कर रहे हो उसे एक टूल की तरह देखना है उस और अपने आप से सवाल पूछना है कि ये मेरी लाइफ में क्या वैल्यू ऐड कर रहा है। जब आप इस तरह के सवाल पूछने लगते हो तो ये आप नोटिस करोगे कि कौन सी टूल आपके लिए फायदे की है और कौन से टूल आपका टाइम वेस्ट कर रहे हैं। इसी तरह के सवाल पूछकर आप एक डिजिटल मिनिमलिस्ट वाला माइंडसेट डेवलप कर लेते हो। Point number four, lessen your availability. जब आप डिजिटल MINIMALISM प्रैक्टिस को फॉलो करोगे तो ऐसा कई बार होगा कि आपको सोशल मीडिया ऐप यूज़ करने का मन होगा, आप उनके तरफ अट्रैक्ट होंगे। हाँ, ऑथर भी कहते हैं कि आज के टाइम में सोशल मीडिया से हंड्रेड परसेंट छुटकारा पाना पॉसिबल नहीं है, लेकिन आप अपनी अवेलेबिलिटी कम कर सकते हो। इसके लिए आप साइट ब्लॉकर का यूज़ कर सकते हो। जब तक हम अपनी लाइफ में डिसिप्लिन नहीं लाएंगे तब तक हम फोकस होकर एक स्ट्रॉन्ग माइंडसेट डेवलप नहीं कर पाएंगे। हमारे लाइफ में बाउंड्रीज और लिमिटेशन का होना बहुत ज़रूरी है। जब हमारे लाइफ में कोई भी काम करते हो लिमिटेशन और बाउंड्रीज होते हैं ना, तो हम एक बैलेंस इंसान होते हैं और इसी डिसिप्लिन की हेल्प से हम एडिक्टिव स्टेज में नहीं जाते। और ऐसे ही डिजिटल मिनिमलिस्ट फिलोसॉफी को जब हम अपनी लाइफ में अप्लाई करेंगे तब इन डिजिटल टूल को हम अपना नौकर बना पाएंगे, नहीं तो यही डिजिटल टूल हमें अपना नौकर बना लेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके अपना सपोर्ट दिखाएं और इस वीडियो के लिए लाइक्स का टारगेट रखते हैं एक हज़ार लाइक। जय।